एवरीवन, राधे राधे, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। आप सभी का स्वागत है आपके चैनल Kusum Family vlog में। तो वीडियो शुरू कर लेते हैं और सबके कमेंट आ रहे थे कि दी ये टोपा नहीं अच्छा लग रहा है आपके ऊपर। तो देखिए यहाँ पर तो मैं यही वाला टोपा लेकर के आई हूँ। ठंड इतनी हो रही है, बहुत ज़्यादा मौसम ख़राब है, तो टोपे के बिना काम नहीं चलेगा, इसलिए बाकी के जो टोपे थे वो गाजियाबाद ही छोड़ के आई हूँ, क्योंकि एक हफ्ते के लिए ही तो आई थी बस यहाँ पर, क्योंकि बुआ जी के यहाँ गई थी वो और मायका लगा करके ही दस दिन के लिए आई हूँ। तो बहुत सारी चीज़ें फिर आप लोगों को पता है, सर्दियों कपड़े इतने सारे हो जाते हैं कि पूरा बैग भर जाता है। वैसे भी दो दो बैग थे, क्योंकि बच्चों के कपड़े भी और गीता के और हमारे और ईशू के भी थे, मतलब मेरे और ईशू के हमारे थे, तो इस वजह से। तो देखिए अब जैसा भी है यही टोपा पहनूंगी, <laughs> वहाँ जाके चेंज कर दूँगी। और सच बताऊँ मौसम इतना ख़राब हो रहा है, दो तीन दिन से बारिश रुक रुक करके हो रही है, बारिश हो जाती है फिर थोड़ी सी धूप निकलती है, और एक होता है ना जो सुन्न वाली ठंड होती है वो वाली ठंड हो रखी है। और सारा दिन बस वही है काम, तो इतना कुछ ज़्यादा नहीं हो रहा कि बस बनाओ और खाओ। हीटर के सामने या चूल्हे के सामने दो ही जगह ऐसी हैं कि आराम से बैठो और हाथ सेको। और सच बताऊँ ये बच्चों का जो घर है ना, गन्नू पिंकू बहुत ज़्यादा सारा दिन दिमाग ख़राब करके रखे हैं, एक जगह रुकते नहीं है, सारा दिन इनके कपड़े बदलते रहो। गन्नू को तो सारा दिन इतनी दो दो मिनट पे मुझे तो भूख लग रही है, भूख लग रही है, सारा दिन उसे भूख लगती रहती है। और पिंकू का सारा दिन रहेगा बस कुछ ना कुछ अभी भी लगा हुआ है लकड़ी और यही सब में, क्योंकि छोटे बच्चों को बारिश का जो टाइम रहता है ना उसमें बहुत परेशानी हो जाती है। बार बार बाहर जाएंगे, सॉक्स गीले कर, शूज गीले कर। पिंकू क्या कर रहा है, पता नहीं क्या काम में लगा हुआ, बिजी ज़्यादा ही हो रहा है। चलिए मिलती हूँ मैं आगे आपसे। यहाँ देखिए मैं दिखा रही थी थोड़ा सा मोर का, सुबह सुबह जब मौसम थोड़ा ठीक था तो यहाँ मोर बैठा हुआ, रोटी डाली तो एकदम हिल गया, क्योंकि आप सबको बड़ा अच्छा लगे मोर की आवाज़ और मोर को देखना, क्योंकि पहले मैं दिखाती थी सब पसंद करते थे। यहाँ गीता बर्तन साफ कर रही है, बाहर बच्चे खेल रहे हैं, क्योंकि अभी तो मौसम साफ था, लेकिन जब मैं एडिटिंग कर रही हूँ, डबिंग कर रही हूँ, तो उस, मतलब उससे पहले यहाँ बारिश बहुत ज़्यादा हुई है और ओले भी पड़े हैं, तो मौसम ख़राब है। यहाँ पे गीता उपले बना रही है, हम गोसे भी बोलते हैं बहुत जगह, उपले भी बोलते हैं और कंडे भी बोलते हैं, हमारे यहाँ तो उपले भी बोलते हैं। <laughs> तो गन्नू पिंकू दोनों यहाँ पे मैंने कि चलो आप लोगों को दिखा देती हूँ, हमारे यहाँ ऐसे बनाते हैं। तो वही हो जाता है ना कि चूल्हे में भाई आग बलाने के, जलाने के लिए, और जो हारी वगैरह होती है, मम्मी भैंस का दलिया वगैरह जो बनाती हैं उसके लिए इनकी ज़्यादा ज़रूरत है। गीता है यहाँ तब तक बना रही हैं, क्योंकि मम्मी की तबीयत ठीक नहीं रहती तो बनती नहीं है। गीता हंस रही थी, अब मेरी वीडियो बना रही हो, तो लेके तसला चली गई। मैं पिंकू को कह रही थी मैं चल तू भी उधर। यहाँ पे मम्मी भैंसों को पानी वानी पिला रही है, मैं कि तो चलो थोड़ा सा घेर का भी सीन आपको दिखा देती हूँ मैं। तो यहाँ पे हमारी ये जो क्या बोलते हैं, हम तो कुंडी बोलते हैं, होदी जिसमें पानी भरते हैं, समरसीबल लगा हुआ है, वहीं से ही पाइप डाला हुआ है। तो यहाँ भैंसों का जो घेर में कुछ भी काम होता है, यहाँ हमारा इंजन वगैरह जो चारा काटने की मशीन वो लगी हुई है। और यहाँ मम्मी सारी भैंसों को, क्योंकि भैंस वही है, देखिए चलाएं किधर को चलती किधर को, मम्मी फटाफट भैंसों को यहाँ पानी पिला रही हैं।
उसके बाद लगा रही हैं झाड़ू और ये घेर है हमारा यहाँ पे, ज़्यादा दूर नहीं पड़ता, घर से बहुत पास में ही है। मतलब हमारे घर से आते हैं तो जब एक ही घेर बीच में पड़ता है, उसके बाद में हमारा पड़ जाता है तो जस्ट बिल्कुल पास में ही है। और उसके बाद में फिर मम्मी अपना झाड़ू वाड़ू लगा के वही होता है, साफ़ सुफ कर रही हैं। ये है हमारी आटा चक्की जो कि बहुत कमेंट थे पहले आई थी मैं जब भी दिखाने के लिए तो ज़्यादा बड़ी नहीं है। यहाँ पे इस टाइम पर मम्मी आटा पीस रही थी तो इसमें कुछ ऐसा नहीं है। ऊपर इसमें मैं दिखा रही थी जो डोंगा जैसा है मतलब उसमें पाँच छः किलो गेहूँ या मतलब सात किलो आइडिया नहीं, उतने गेहूँ आते हैं एक बार भर के चला के छोड़ दो, ऐसा नहीं है बार बार देखनी पड़ती है। तो इस टाइम पर चक्की चल रही थी, मैं कि थोड़ा सा चक्की का डेमो आप लोगों को दे देती हूँ। और ये चक्की दिल्ली नरेला से मंगाई थी, क्योंकि बहुत लोग एड मेरे से एड्रेस पूछे थे पहले। नरेला मंडी के मंडी है मतलब उसके सामने ही शॉप वगैरह, वहाँ से ये पड़ी थी सात हज़ार की, दो जो कि दो साल पहले मंगाई थी। तब से बहुत अच्छी चल रही है, काफ़ी यूजफुल है, दाल वगैरह है और इसी में बेसन वेसन।
पापा नहीं।
पे पे नहीं। ए मारूँगी बहुत ज़्यादा। देखिए, जैसे मैंने दिखाया था आप लोगों को, बारिश कितनी तेज़ हो रही है और ओले पड़ रहे हैं। थोड़े छोटे थे लेकिन बहुत नुकसानदायक हैं, क्योंकि फ़सल के लिए ठीक नहीं है ओले, क्योंकि जो भी आलू की फ़सल है और गेहूँ की फ़सल है छोटी छोटी है, जो ओले पड़ेंगे उसको काट देंगे, तो इसलिए किसानों के लिए काफ़ी नुकसान वाले नुकसान वाली बारिश है। और ऊपर से हवा के साथ में है, जिसके सरसों है जो लाया मतलब वो है, वो फसल भी ठीक नहीं है। तो यहाँ देखिए एकदम छमाछम बारिश हो रही है, खूब तेज़ वाली, और ठंड इससे बहुत बढ़ने वाली है और तेज़ वाली हवा भी है साथ में, उसके बावजूद भी बारिश पड़ रही है। यहाँ गीता ने रोटी हम सबकी बना दी थी, लेकिन गैस पर वही था, बारिश की वजह से चूल्हे पर नहीं बनाई थी और पापा जी नहीं आए थे तो उनके लिए आटा रख दिया था कि आएँगे तो तभी गरम गरम बनाएँगे। तो मैंने कि चल मैं बना देती, रोटी सेक रही हूँ क्योंकि गन्नू पिंकू का ऐसा ही है, वो लग रहे थे उसके साथ में। मैंने कि मैं रोटी सेक देती हूँ, तो यहाँ मैं पापा जी की रोटी बना रही हूँ किचन में। और ईसू से मैं कुछ कह रही थी क्योंकि बारिश भी पड़ रही है साथ में और ओले भी पड़ रहे हैं, उसको देख देख के मम्मी का पापा जी का मन बहुत ख़राब हो रहा था। सब्जी बनाई थी आलू टमाटर की, तो मैं वही आपको दिखा रही हूँ। और सच में बड़ी अच्छी लगती है मुझे सर्दियों में आलू टमाटर मटर की सब्ज़ी काफ़ी पसंद है। और साथ में गाँव की जो होती है गाढ़ी सी ताज़ी सी मट्ठा वो, और उसके साथ में गुड़, तो गाँव की एक स्पेशल थाली हो जाती है। यहाँ सब्ज़ी थोड़ी सी गर्म करूँगी। और ये देखिए हमारी स्पेशल थाली हो गई, गुड़ सब्जी रोटी और मट्ठा। सोच रहे होंगे कटोरे में, क्योंकि गांव में तो खूब सारी मट्ठा है, तो आराम से खूब पियो। तो आप लोग भी आ जाइए हमारे साथ में, खाना खा लीजिए और गांव की मट्ठा का मज़ा लीजिए, क्योंकि बहुत टेस्टी मट्ठा है।
टाइम पे अभी बारिश हो रही है, मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब है अभी भी और ऐसा नहीं है कि मौसम खुला है, बिल्कुल भी नहीं खुला है। तेज़ वाली बारिश एक बार होके बंद हो गई, उसके बाद में थोड़ी देर मौसम ठीक सा रहा, उसके बाद फिर बारिश हो गई है। तेज़ हवा के साथ मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा है, बहुत बारिश है। चलिए इधर ही बैठ के थोड़ी देर आप लोगों से कर लेती हूँ बातें, क्योंकि गाँव में ना थोड़ा सा कमरे वगैरह में लाइट की प्रॉब्लम हो जाती है। आपको जैसे मैंने बताया, बाहर शूट करूँ तो बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। इस टाइम पर भी बारिश हो रही है जब मैं आपसे बातें कर रही हूँ। बच्चे दोनों उधर वाले रूम में हैं, सबका कमेंट आ रहा था कि आप अपनी मम्मी से बात करवाइए, अपनी मम्मी की आवाज़ सुनवाइए। तो इस वीडियो में पॉसिबल नहीं हो पाएगा, कल की में मैं आपको सुनाऊँगी आवाज़। और हाँ मेरा जो आज वीडियो गया है आप लोगों के बीच में तो उसमें सबने पूछा था कि किचन में इतना सारा खाने पीने की मेरी वीडियो गई थी तो दीदी समझ ही नहीं आया कि कब आपने खिचड़ी भी और वो। तो एक आपको मैं बताऊँ, दो दिन की मेरी क्लिप थी वो, क्योंकि एक दिन मेरी जो वीडियो गई थी, वो एड वाली गई थी। आप लोगों को पता है, बच्चे दोनों खेल रहे हैं तो इग्नोर करना अगर उनकी आवाज़ आ रही हो तो। तो वो मेरी वीडियो गई थी एड वाली तो बीच में एक दिन वीडियो नहीं गई थी। और आपको पता है, सच बताऊँ, मम्मी के घर आके बहुत ज़्यादा सूट नहीं हो पा रहा है। मैं तो कोई काम कर नहीं रही हूँ इस टाइम पे, बिल्कुल ही रेस्ट पे हूँ, सारा काम गीता करती है, थोड़ा बहुत काम मम्मी कर लेती है, मैं कुछ नहीं कर रही हूँ। तो इस वजह से कुछ ज़्यादा सूट नहीं हो पाया था। वो मेरी दो दिन की क्लिप थी जो मैंने ऐड की थी, आप लोगों के साथ शेयर की थी, क्योंकि कुछ भी काम करती हूँ तो गीता भी उधर, मम्मी भी चल दो दिन के लिए आई क्या करेगी काम। और थोड़ा बहुत जो कुछ करती भी हूँ तो आप लोगों को पता है ट्राईपोड में लाई नहीं हूँ, ईशू को उठने में भी और शूट करने में प्रॉब्लम। और पापा जी के साथ थोड़ा बहुत बाहर भी कहीं जाती हूँ मतलब खेत में से कुछ भी भैंसों के लिए चारा वगैरह लेके आते हैं तो वहाँ ठंड में बच्चों को, ईशू को नहीं ले जाती हूँ। वहाँ का सूट इस वजह से कुछ भी नहीं हो पाया है। गर्मियों में मैंने सूट करके दिखाया था, हाथ दर्द करने लगता है मेरा, इसलिए यहाँ पर पैर पे रख लिया है। तो इस वजह से मैंने वो आप लोगों को वहाँ पे दिखाया था गाँव में गर्मियों वाला सीन। लेकिन कोई बात नहीं, जो भी दिखा रही हूँ गाँव की लाइफ, क्योंकि ये रहता ना, एक तो देखिए थोड़े टाइम के लिए आएँगे, दूसरा मम्मी और उन सबके पास बैठ के टाइम पास हो जाता है। बुआ जी भी यहीं पर हैं, आई हुई हैं, जो मेरे साथ में आई थी, बीस बर्थडे में भी मिले थे आप लोग, नोएडा बुआ जी जो रहती हैं, एक ही साथ में हम लोग जाएँगे। मतलब कल जाएँगे या परसों जाएँगे, कल या परसों में हम लोग किसी भी दिन चले जाएँगे गाज़ियाबाद वापस। ज़्यादा टाइम के लिए नहीं आ पाई है, ईशू की उतनी छुट्टी नहीं क्योंकि ऑनलाइन उसकी क्लास भी है, प्लस ट्यूशन नहीं भी है। और यही है था आज का वीडियो, कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। I hope कि आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा है, पसंद आ रहा है तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। और क्या देखने वाले हो, और मम्मी की हाँ बातचीत करना, और मम्मी कैसे बात करती है, आप लोग बोलते हो कि आपकी जो मेन भाषा है उसमें हमें बताइए, तो मैं आपको कल की वीडियो में ज़रूर ये पूरा करूँगी। और यहाँ पर ज़्यादा मैं कोई रेसिपी शेयर नहीं कर पा रही, उसके लिए सॉरी। लेकिन जो भी है गाँव में क्या है, सिंपल ही खाना, और सच बताऊँ बड़ा अच्छा लगता है। शहर का एकदम पनीर वाली वो सब्ज़ी, वो उसमें भी मज़ा नहीं आता जो गाँव की इस सब्ज़ी में और इसमें खाने में मज़ा आता है। तो वही सिंपल ही सब चल रहा है, साग वगैरह जैसे मैंने उस दिन काटते हुए दिखाया था, फिर उसके बाद हमारे साग वगैरह बनाना, करना मतलब वही सारी चीज़ें हैं जो बन रही हैं। और सबसे ज़्यादा मेन चीज़ हो रही है मौसम की और ठंड की ठंड की वजह से कुछ भी करने का मूड नहीं हो पा रहा है, क्योंकि ऐसा ही लगता है कि जो भी बनाओ, खाओ और रजाई में बैठ जाओ। ये वाला है, हाथ पैर बहुत सुन्न हो रहे हैं क्योंकि ओले जो पड़े हैं ना, उसकी वजह से ठंड और ज़्यादा बढ़ गई है। तो चलिए कोई बात नहीं, वीडियो अगर पसंद आए हो तो लाइक करना, शेयर करना और मिल लीजिए मेरे भाइयों के घर से, क्योंकि आप लोग सब वहाँ पे मुझे कमेंट कर रहे रहते थे कि आप अपने भाई का घर दिखाइए। तो भाई का, माई का माई का, माँ बापों का सब बचपन मेरा जो भी बीता यहीं, यही घर है हमारा। और वैसे तो बचपन मेरा इस घर में नहीं बीता था, क्योंकि हमारे पहले पुराना घर अलग था, उसको हट तोड़ करके मतलब ये घर बनाया गया है। इसको बने भी दस साल हो चुके हैं घर को, लेकिन जो मेरी शादी हुई थी वो वाला घर हमारा बिल्कुल अलग ही था, इसी यही जगह पे था लेकिन अलग था। लेकिन फिर भी ये तो है तो मायका और बचपन तो यहाँ पर बीता ही है मेरा। तो चलिए कल मिलूँगी, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। अगर वीडियो थोड़ा भी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना और शेयर करना, कमेंट करके मुझे बताना और आप लोग क्या देखना चाह रहे हो। तो चलिए कल मिलूँगी, तब तक बाय बाय, टेक केयर।